Hey guys, welcome back. Python and PHP सीखने के बाद आपको framework सीखने पड़ते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ये frameworks क्या होते हैं एंड इन frameworks को क्यों यूज करना पड़ता है। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट एक एनालॉजी समझ लेते हैं। सपोज एक आदमी है जो ब्रिक्स बनाता है, वो दिन में 100 ब्रिक्स बनाता है। एक ब्रिक बनाने के लिए उसके मेजरमेंट्स काउंट करने पड़ते हैं, इसका लेंथ एंड ब्रीड्थ काउंट करना पड़ता है। 100 ब्रिक्स बनाने के लिए 100 बार ये मेजरमेंट कैलकुलेट करना पड़ेगा and it is time consuming. उस आदमी ने क्या किया, एक बॉक्स बनाया उस साइज का एंड जो सामग्री इस ब्रिक को बनाने के लिए लगती थी उन सामग्री को वो सिर्फ डालता था इस बॉक्स के अंदर, ताकि उसको बार-बार मेजरमेंट नहीं लेना पड़े। इससे क्या होगा, उसका टाइम बचेगा डेवलपमेंट का। एंड इस बॉक्स को बोला जाता है framework. यहाँ पे जो बेसिक चीज थी दैट इज मेजरमेंट लेना, ये चीज उसको बार-बार नहीं करनी पड़ रही है बिकॉज ऑफ framework. तो framework क्या होता है? framework गाइडलाइंस हो सकते हैं, कंसेप्चुअल स्ट्रक्चर हो सकता है which are use to build something useful. Computer की भाषा में अगर बोला जाए तो framework सॉफ्टवेयर्स होते हैं that are developed to build applications, जो एप्लीकेशंस बनाने के लिए यूज होते हैं। Framework एक कलेक्शन होता है टूल्स का which are design to help to create your project, so you don't need to start from scratch. Framework आपको बहुत सारे टूल्स देता है, उन टूल्स का यूज करके आप आसानी से डेवलपमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एकदम स्क्रैच से coding करने की जरूरत नहीं है। देखिए, कोई भी प्रोजेक्ट बनाने के लिए आपको कुछ बेसिक चीजें चाहिए होती हैं। लाइक अगर आप वेब एप्लीकेशंस बनाते हैं तो वेब एप्लीकेशन में आपको डेटाबेस के साथ कनेक्ट करना पड़ता है, डेटाबेस को एक्सेस करना पड़ता है, एच टी टी पी रिक्वेस्ट को हैंडल करना पड़ता है। तो ये सारी बेसिक चीजें हमें हर एक वेब एप्लीकेशन में लगेगी, तो हम frameworks का यूज करेंगे। इस frameworks में वो चीजें ऑलरेडी बिल्ट इन होगी, ताकि बार-बार हमें उन चीजों के लिए कोड ना करना पड़े। सो, यहाँ पे जब आप framework का यूज करते हैं तो आपको स्क्रैच से coding करने की जरूरत नहीं है। framework सॉफ्टवेयर तो होता है, इसमें बहुत सारे प्री डिफाइंड क्लासेस होते हैं, फंक्शंस होते हैं। ऐसे फंक्शंस एंड क्लासेस जो कि यूज किए जाते हैं to manage hardware devices and to interact with system architecture. अगर आप कोई प्रोजेक्ट या एप्लीकेशन बनाते हैं तो उसके लिए आपको सिस्टम आर्किटेक्चर के साथ इंटरैक्ट करना पड़ेगा, हार्डवेयर डिवाइसेस को मैनेज करना पड़ेगा। तो इन सारी चीजों का जो coding होता है वो आपको framework देता है, ताकि इनके लिए आपको अलग सा coding ना करना पड़े। जब आप कोई एप्लीकेशन या सॉफ्टवेयर बनाते हैं तो उसने बिजनेस लॉजिक बहुत मायने रखता है। frameworks डेवलप करने से पहले क्या होता था कि जो बेसिक चीजें हैं उन चीजों पे ज्यादा ध्यान देना पड़ता था, उनके लिए कोड्स लिखना पड़ता था, तो डेवलपर्स फुल्ली फोकस नहीं कर पाते थे ऑन बिजनेस लॉजिक। इसका सॉल्यूशन निकालने के लिए डेवलपर्स ने ऐसा सोचा, क्यों ना हम कोई सॉफ्टवेयर बनाते हैं जिसका यूज करके हमें स्क्रैच से coding ना करनी पड़े, जो बेसिक चीजें हैं उनकी coding ना करनी पड़े, ताकि हम फोकस कर पाए ऑन बिजनेस लॉजिक। अब बात करते हैं framework को क्यों यूज करना चाहिए। फर्स्ट, हमें स्क्रैच से coding नहीं करनी पड़ती है।
सो जो बेसिक चीज़ें हैं जो हमें हर एप्लीकेशन में लगेगी वो framework प्रोवाइड करेगा। सो इसकी वजह से हमारा टाइम बच जाएगा। frameworks में इनबिल्ट सिक्योरिटी फीचर्स होते हैं, इसकी वजह से हमें ज़्यादा सिक्योरिटी पे ध्यान नहीं देना पड़ता है, हमारा एप्लीकेशन सिक्योर हो जाता है। framework की वजह से टेस्टिंग एंड डीबगिंग आसान हो जाता है क्योंकि बहुत सारा कोड ऑलरेडी टेस्टेड है बाय द टेस्टर्स, जो कि एक्सपीरियंस टेस्टर्स है। frameworks में डिफरेंट सेक्शंस होते हैं फॉर डिफरेंट टास्क, इससे एप्लीकेशन मैनेज करने में भी बहुत आसानी होगी। कोड हम लिखेंगे वो एकदम क्लीन कोड होगा। यही नहीं, framework आपको और भी बहुत सारे इनबिल्ट टूल्स देता है जिसका यूज करके आप रोबस्ट एप्लीकेशन बना सकते हैं। framework क्या होता है, framework को क्यों यूज करना चाहिए, ये हमने देखा। अब बात करते हैं एग्जांपल्स ऑफ frameworks की। इसमें से फर्स्ट है एंगुलर। एंगुलर एक ओपन सोर्स जावास्क्रिप्ट framework है एंड इसका यूज होता है for building web applications. Then next one is Laravel. Laravel एक PHP based web application framework है। Then another popular example is Django, इसे डिजैंगो भी बोला जाता है। ये एक free and open source web application framework है डेवलप इन पाइथन। एक और इंपॉर्टेंट बात, बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि सॉफ्टवेयर framework एक कलेक्शन होता है लाइब्रेरीज का, लेकिन this is not fully true. ये फुल्ली ट्रू नहीं है क्योंकि सभी frameworks कलेक्शन नहीं होते लाइब्रेरीज का। सो याद रखिए कि frameworks को ऐसा डिफाइन नहीं करना है। ये गलत नहीं है लेकिन 70% करेक्ट है, 30% गलत है। सो गाइज, इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आता है तो please like this video and अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe this channel and be a programmer.